हेलो गाइज, मैं बीजू स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Fantasy Jaguar में आप सभी का। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इंडियन प्रीमियर लीग का फर्स्ट मैच जो कि Kolkata Knight Riders versus Chennai Super Kings के बीच शाम साढ़े सात बजे खेला जाएगा। वेन्यू रहेगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई। गाइज, अभी तक आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गाइज, Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहाँ से आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, या आप फर्स्ट कमेंट सेक्शन में आपको लिंक पिन किया हुआ मिलेगा, वहाँ से आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अगर यूट्यूब चैनल पे आप नए हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना एनालिसिस। देखो गाइज, वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने की कोशिश करना क्योंकि हर एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है। gl से रिलेटेड हो या एसएल से रिलेटेड, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा। कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो मैं जिस दिन भी वीडियो बनाऊंगा आईपीएल का, हर मैच में हर वीडियो का वो सौ परसेंट मिलेगा आपको। ठीक है, मैं आपको बोल रहा हूँ ना, सौ परसेंट मतलब सौ परसेंट ही मिलेगा, मैं प्रूफ देता जाऊँगा आपको। ठीक है, पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। फ्रेश पिच है, बैटिंग एंड बैटिंग को सपोर्ट करेगी और बैलेंस पिच रहेगा। ठीक है, देखो स्पिन बॉलर यहाँ डिसेंट परफॉर्मेंस रहता है इनका कंपैरिजन सेकेंड इनिंग से, मतलब सेकेंड इनिंग में कुछ हमें अच्छा देखने को मिल सकता है। पेसर्स का अच्छा रिजल्ट है यहाँ पर, ठीक है, वेन्यू पर, और अच्छी बॉलिंग भी देखने को मिल सकता है पेसर्स के द्वारा हमें यहाँ पर। अब देखो वेन्यू पर लास्ट दस मैचों की हम बात करते हैं तो एवरेज स्कोर हमारे लिए क्या निकल के आया यहाँ से, एक सौ साठ रन पर मैच फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग। अब देखो team बैट फर्स्ट करने वाले ने चार बार विन किया, team बैट सेकंड करने वाले ने छः बार विन किया यहाँ पर। देखो पेसर्स ने फर्स्ट इनिंग में देखो इक्यावन विकेट निकाले हैं, सेकंड इनिंग में चालीस विकेट निकाले हैं। स्पिनर फर्स्ट इनिंग में देखो यहाँ से आठ विकेट निकाले, सेकंड इनिंग में तेरह विकेट निकाले हैं। team न्यूज की एक बार हम बात कर लेते हैं। पैट कमिंस और एरोन फिंच अवेलेबल नहीं है स्टार्टिंग के पांच मैच। दीपक चाहर इंजर्ड है, Tim Southee not available, Moeen Ali not available आज के मैच के लिए। अब देखो चेन्नई सुपर किंग्स की हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, क्या बैटिंग ऑर्डर रहने वाला है। ऋतुराज गायकवाड़ के साथ रॉबिन उथप्पा ओपन कर सकते हैं। ठीक है, डेवन कॉनवे की जगह क्यों, इसका कारण मैं आपको नीचे बताऊंगा क्यों नंबर तीन पे, मतलब जो team के मैनेजमेंट है वो इनको नंबर तीन पर भेजेंगे। ठीक है, अंबाती रायडू नंबर चार पर, रविंद्र जडेजा पाँच पर, शिवम दुबे छः पर। इस प्लेयर का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, बहुत ही शानदार प्लेयर है, रिकॉर्ड रिसेंट बहुत ही अच्छा है। ठीक है, सब कुछ बताऊंगा, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हम इसमें जानेंगे। M S Dhoni, Devon Bravo, R Hangargekar, देखो इसका डिसेंट परफॉर्मेंस है बॉलिंग में, बट ये हार्ड हिटिंग बैट्समैन है भाई, आपको मैं पहले बता देता हूँ।
खेलता है तो ज़रूर ट्राई करना। एडम मिलने, जॉर्डन या एम थिसंग थिक्साना, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा। देखो थिक्साना के खेलने के चांस ज़्यादा है, क्यों है इसका रीज़न आपको मैं बताऊंगा नीचे। कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग इलेवन की हम बात कर लेते हैं। Venkatesh Iyer, Ajinkya Rahane, Shreyas Iyer, Nitish Rana, Sam Billings, Andre Russell, Sunil Narine, C Karunaratne, Shivam Mavi, Varun Chakravarthy, Umesh Yadav या। अब देखो इंपॉर्टेंट स्टेट्स की हम बात कर लेते हैं। डी कॉनवे स्पिन बॉलर के खिलाफ एवरेज है इकसठ पॉइंट छः तीन का, स्ट्राइक रेट हो गया एक सौ चौंतीस पॉइंट छः पाँच का। मतलब मिडल ऑर्डर में, सॉरी मिडल में बॉलिंग करने कौन आएंगे, स्पिनर, तो स्पिनर को डी कॉनवे अच्छे से खेल सकता है रिकॉर्ड के अनुसार, ठीक है। इसीलिए मैं बोला कि नंबर तीन पे हमें देखने को मिल सकता है। महेश थिक्साना की मैं बात करता हूँ, पावर प्ले में इकोनॉमी देखिए छः पॉइंट बावन की, पच्चीस मैचों में सोलह विकेट है, ठीक है। केकेआर के पास टॉप फाइव में तीन लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन हैं, तो ये बॉलिंग करने आ सकता है और लेफ्ट हैंडेड के खिलाफ बहुत शानदार बॉलिंग ये करवाता है, ठीक है। dream11 का gl कॉम्बिनेशन आज के मैच का क्या रहने वाला है, बैलेंस कॉम्बिनेशन, बैलेंस प्लेयर लेके आपको चलना है, पाँच छः का कॉम्बिनेशन सिर्फ, ठीक है। एक विकेट कीपर, चार बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर, तीन बॉलर के साथ आप जा सकते हो, या एक विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, चार ऑलराउंडर, तीन बॉलर्स के साथ आप यहाँ से जा सकते हो, या एक विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर, चार बॉलर्स के साथ यहाँ से आप जा सकते हो। वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा, ठीक है, शुरुआती मैचेस हैं, पूरा निचोड़ निकालेंगे, डेप्थ तक जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में अपन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें करेंगे। अब हम जानेंगे जब दोनों ही team आईपीएल सीजन का अपना फर्स्ट मैच खेलती है तो कौन से प्लेयर निकल के आते हैं। देखो ये एक फैक्ट है, मैं ये नहीं बोल रहा कि आज ही ऐसा फॉलो होगा क्या, मतलब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जब ये दोनों team अपनी सीजन का फर्स्ट मैच खेल रही है, ठीक है, तो कौन से प्लेयर परफॉर्म करते हैं, ठीक है, तो वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। कोलकाता नाइट राइडर्स की हम बात करते हैं, 2018 में बैट सेकंड आरसीबी के खिलाफ विन किया, सुनील नारायण पचास रन एक विकेट, नितेश राणा चौंतीस रन का पारी, आंद्रे रसेल पंद्रह रन जीरो विकेट। फिर बैट सेकंड हैदराबाद के खिलाफ 2019 में विन, नितेश राणा अड़सठ रन का पारी, आंद्रे रसेल उनचास रन साथ में दो विकेट, सुनील नारायण जीरो विकेट। फिर बैट सेकंड 2020 में एमआई के खिलाफ loss, Sunil Narine नौ रन एक wicket, Nitish Rana, Andre Russell, Shivam Mavi, मतलब तीन प्लेयर ऐसे हैं जो तीन मैचों में निकल के आ रहे हैं, ठीक है। बैट फर्स्ट एसआरएच के खिलाफ 2021 में नितेश राणा ने 80 रन का पारी खेला और आंद्रे रसेल पाँच रन साथ में एक विकेट। अब देखो यहाँ से टोटल समरी क्या हुई, Nitish Rana, Andre Russell, Sunil Narine, Shivam Mavi एक ही मैच खेला, ठीक है। तो ये प्लेयर निकल के आया, क्लियर हुआ ये पॉइंट आपका। चेन्नई सुपर किंग्स की एक बार हम बात कर लेते हैं, बैट सेकंड एमआई के खिलाफ 2018 में win, Rayudu बाईस run, Ravindra Jadeja बारह run zero wicket, DJ Bravo अड़सठ रन, दीपक चाहर एक विकेट। बैट सेकंड की हम बात करते हैं आरसीबी के खिलाफ 2019 में अंबाती रायडू अट्ठाईस run, Ravindra Jadeja दो wicket, DJ Bravo one wicket, Deepak Chahar zero wicket. Bat second की हम बात कर लेते हैं, एमआई के खिलाफ 2020 में विन। अंबाती रायडू देखो इकहत्तर रन का पारी खेला, रविंद्र जडेजा दस रन दो विकेट, दीपक चाहर ने दो विकेट निकाला। फिर बैट फर्स्ट की हम बात करते हैं, दिल्ली के खिलाफ लॉस, अंबाती रायडू तेईस run, Ravindra Jadeja छब्बीस run, DJ Bravo एक wicket, Deepak Chahar zero wicket, ठीक है। देखो दीपक चाहर तो अवेलेबल है नहीं, तीन प्लेयर कौन से निकल के आए, अंबाती रायडू, रविंद्र जडेजा, gl में आप सी वी सी बना सकते हो, डीजे ब्रावो। तो ये प्लेयर हमारे निकल के आए हैं यहाँ से। अब हम दोनों ही टीमों के प्लेयर गाइज, अब हम जानेंगे दोनों ही टीमों के प्लेयर के S to H stats and recent performance. यहीं पर आपको मैं सब कुछ बता दूंगा। देखो विकेट कीपर सेक्शन में हम बात कर लेते हैं, सेम बिलिंग्स टी ट्वेंटी मैचों का रिकॉर्ड आपके सामने ये रहा, मुझे इतना खास नहीं दिखाई दे रहा है, पर इनका बैटिंग ऑर्डर की हम बात करें यहाँ से, बैटिंग ऑर्डर की हम बात करें तो नंबर पाँच पर दिखाई दे रहे हैं शेल्डन जॉक्सन। गाइज अगर ये प्लेयर खेलता है ना और साथ में ओपनिंग करे तो इसको ज़रूर लेना आपको, ठीक है। स्मॉल लीग में डिफरेंशियल पिक होगा क्योंकि आप इसका रिकॉर्ड देखिए लास्ट चार मैचों से, चारों मैचों में फिफ्टी आई है, टी ट्वेंटी रिकॉर्ड है इनका, जो हमारे डोमेस्टिक लीग होती है। यहाँ पर एम एस धोनी की हम बात कर लेते हैं, एस टू एच में देखो अब इतना खास नहीं है इनका। वेन्यू पर इक्कीस मैचों में तीन सौ छप्पन एंड एवरेज पच्चीस पॉइंट तियालीस का। तो विकेट कीपर में शॉर्ट लिस्ट मस्ट भी क्या है, सेम बिलिंग्स, एम एस धोनी अच्छा रिकॉर्ड है बट बैट नंबर सेवन पे है, ठीक है। बैट्समैन सेक्शन में एक बार हम बात कर लेते हैं, श्रेयस अय्यर रिसेंट परफॉर्मेंस हम जानेंगे बहुत ही शानदार है इनका, ठीक है, टी ट्वेंटी का। एस टू एच की हम बात कर लेते हैं तो वो भी कुल मिला के अच्छा है कंपेरिजन बैटिंग फर्स्ट में, बैटिंग वेस्ट पे इनका अच्छा है, बैटिंग सेकंड में इतना खास नहीं है इनका, ठीक है। ऋतुराज गायकवाड़ की हम बात करें, रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है इनका, ठीक है, जिनमें से आपको चार सॉरी तीन फिफ्टी एक चालीस प्लस का स्कोर दिखाई देगा। एस टू एच की हम बात कर लेते हैं, ठीक है, तो एस टू एच में भी रिकॉर्ड इनका अच्छा है, ठीक है। वेन्यू पर हम बात करें तो वेन्यू पर भी एक फिफ्टी है यहाँ पर इनकी, रिसेंट भी अच्छे हैं, ठीक है, कुल मिला के अच्छा रिकॉर्ड है। अंबाती रायडू की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ से, एस टू एच में देखिए रिकॉर्ड अच्छा रिकॉर्ड है। वेन्यू पर हम बात कर लेते हैं तो एवरेज परफॉर्मेंस है, ठीक है, चौदह रन, सत्ताईस रन, तेईस रन, मतलब डिसेंट परफॉर्मेंस हम इनको बोल सकते हैं। नितेश राणा की हम बात करें, ग्यारह मैचों में दो सौ छियासी रन एवरेज है, छब्बीस का। रिसेंट परफॉर्मेंस की हम बात करें तो सिर्फ एक फिफ्टी है, तीस प्लस एक बार किया है। रॉबिन उथप्पा की हम बात करें एस टू एच में हम पहले बात कर लेते हैं, दस मैचों में तीन सौ उनचास रन, एवरेज अड़तीस पॉइंट सात आठ का है। पहले के के आर की साइड से ही खेलते थे। वेन्यू पर हम बात कर लेते हैं तो वेन्यू पर देखो सत्ताईस पॉइंट चार का एवरेज है, बारह मैचों में तीन सौ उनतीस रन। ओपनिंग करने आएंगे, पावर प्ले का अच्छा इस्तेमाल करते हैं गाइस ये, ठीक है। कोलकाता की तरफ से जब खेलते थे तो आपने देखा होगा।
अजिंक्य रहाणे रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है इनकी, ठीक है। प्रैक्टिस मैच खेले थे तब दो बार डक गए थे, ठीक है, डक मतलब जीरो पर आउट हुए, ठीक है। एस टू एच का इतना खास नहीं है, आठ मैचों में दो सौ छप्पन एवरेज इक्कीस पॉइंट चार का, मतलब रिसेंट परफॉर्मेंस का अच्छा है। कॉनवे की हम बात कर लेते हैं रिसेंट परफॉर्मेंस की, यहाँ पर छियालीस रन पारी और चौहत्तर रन का पारी खेला है, एक बार सात रन एक बार डक, ठीक है। बैट्समैन में शॉर्ट लिस्ट मस्ट भी क्या है, श्रेयस अय्यर, नितेश राणा, ऋतुराज गायकवाड़, ठीक है, ये तीन प्लेयर तो फिक्स हो गए, ठीक है। अब हम बात करते हैं रॉबिन उथप्पा डिफरेंशियल पिक होंगे, अजिंक्य रहाणे रिस्की पिक होंगे gl के लिए, अंबाती रायडू डिसेंट परफॉर्मेंस है, ठीक है, D Devon Conway GL pick हो गया। अब ऑलराउंडर सेक्शन में एक बार बात कर लेते हैं। आंद्रे रसेल नौ मैचों में एक सौ सत्ताईस रन, ग्यारह विकेट, पाँच तो यहाँ से एस टू एच की हम बात करें तो अट्ठासी run, zero wicket, zero wicket, ठीक है, पचास रन, दस रन, जीरो विकेट, ठीक है। फिर देखो इनके खिलाफ बॉलिंग में हम बात करें तो दो रन एक विकेट, चौवन रन एक विकेट, बीस रन एक विकेट। अब वेन्यू पर एक बार बात कर लेते हैं, चौवन रन एक विकेट और नौ रन का पारी खेला है। रविंद्र जडेजा की मैं बात कर लेता हूँ, रिसेंट परफॉर्मेंस की हम बात करें तीन रन एक विकेट, पैंतालीस रन एक विकेट, श्रीलंका के खिलाफ बाईस रन। तो अभी जो श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी उनमें तीन मैचों का रिकॉर्ड आपके सामने ये रहा। एस टू एच में एक बार बात कर लेते हैं, विकेट बारह रन एक विकेट, एक रन एक विकेट, सॉरी इकतीस एंड जीरो विकेट, इक्कीस रन, फिर इकतीस रन एक विकेट, जीरो विकेट, बाईस रन एक विकेट, फिर दो विकेट। वेन्यू पर हम बात कर लेते हैं छब्बीस run zero wicket, zero wicket, आठ रन दो विकेट, फिर देखो जीरो विकेट, बासठ रन तीन wicket. Sunil Narine recent performance देखें तेरह मैचों में तीन सौ बीस रन, छः विकेट, ठीक है, नौ बार विकेट लेस हैं। एस टू एच की हम यहाँ से बात करते हैं तो बारह रन एक विकेट निकाला, बत्तीस रन दो विकेट, छः रन दो विकेट, दो रन दो विकेट, ठीक है। तो सेकेंड इनिंग में यहाँ से आप इनको ट्राई कर सकते हो। वेन्यू रहेगा चार रन एक विकेट, छः रन जीरो विकेट, मतलब वेन्यू पर इतना परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिला इनका। वेंकटेश अय्यर रिसेंट परफॉर्मेंस इनका बहुत ही शानदार है, ठीक है। अभी इंडिया के और श्रीलंका की सीरीज इसमें भी आपने देखा होगा, ठीक है। एस टू एच की हम यहाँ से बात करते हैं तो अठारह रन जीरो विकेट, पचास रन जीरो विकेट। देखो वेंकटेश अय्यर को आप पूरा आईपीएल सेकंड बैटिंग करें ना तो सी वी सी ट्राई मत करना मैक्सिमम मैचों में, फर्स्ट इनिंग में आप इनको सी वी सी ट्राई कर सकते हो। मतलब कुछ प्लेयर हैं जिनका मैं सॉलिड बताऊंगा आपको। शिवम दुबे रिसेंट परफॉर्मेंस छः मैचों में एक सौ उन्नीस रन एक विकेट निकाले। एस टू एच में कोई रिकॉर्ड नहीं है इनका। पाँच मैचों में हम बात करें वेन्यू पर एक सौ दस रन एवरेज बाईस का है। मिशेल सेंटनर रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है आरएफ का, मतलब एच टू एच में कोई रिकॉर्ड नहीं है। चमिका करुणारत्ने रिसेंट परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है, ठीक है, और एच टू एच का रिकॉर्ड इनका मिलेगा नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन में शॉर्ट लिस्ट मस्ट पिक कौन से प्लेयर हमारे पास निकल के आए हैं यहाँ से? Venkatesh Iyer, Sunil Narine, Andre Russell, Ravindra Jadeja, Shivam Dube spinner hard hitter batsman है, तो डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं हमारे लिए। बॉलिंग सेक्शन में एक बार नज़र डाल लेते हैं। डेवन ब्राउ रिसेंट परफॉर्मेंस दस मैचों में अट्ठारह विकेट, स्ट्राइक रेट बारह पॉइंट आठ का है। गाइस स्ट्राइक रेट मतलब ये हो गया कि हर बारहवीं गेंद पे विकेट ले रहे हैं, मतलब डेप्थ में बॉलिंग करने आएंगे, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हमारे लिए। एच टू एच की हम बात करें छः मैचों में पाँच विकेट, इकोनॉमी नौ पॉइंट जीरो दो का है। वेन्यू की हम बात कर लेते हैं यहाँ से लास्ट चार मैचों की, तो एक विकेट, एक विकेट, बीस रन, एक विकेट, फिर जीरो विकेट। टीम सऊदी खेलेंगे नहीं, पर एक बार रिकॉर्ड पे हम नज़र डाल लेते हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस देखो लास्ट दो मैचों में तीन तीन विकेट निकाले। एच टू एच की हम यहाँ से बात करते हैं, देखो दो मैच में जीरो विकेट, इकोनॉमी आठ पॉइंट वन फोर का है। वेन्यू रहेगा तीन मैचों में तीन विकेट, इकोनॉमी आठ पॉइंट पच्चीस का। उमेश यादव की हम बात कर लेते हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस लास्ट तीन मैचों में दो बार एक एक विकेट लिया है। एच टू एच की हम बात करें चौदह मैचों में बारह विकेट, इकोनॉमी सात पॉइंट सत्तर का है। वेन्यू पर चार मैचों में चार विकेट लेके गए हैं। एडम मिलने की हम बात कर लेते हैं तो रिसेंट परफॉर्मेंस में सिर्फ तीन बार विकेट ले गए हैं, ठीक है, एक एक विकेट, दो दो विकेट, तीन तीन विकेट निकाल रहे हैं। दीपक चाहर खेलेंगे नहीं, फिर भी हम नज़र डाल लेते हैं रिकॉर्ड के ऊपर। रिसेंट परफॉर्मेंस इनका ये रहा। एच टू एच की हम बात करते हैं तो मैक्सिमम टाइम विकेट लेस गए हैं, ठीक है, वेन्यू पर भी विकेट लेस हैं, पर जब भी विकेट लिया ना चार विकेट चार विकेट, ठीक है, के के आर के खिलाफ एक बार के के आर के खिलाफ लिया था, मैंने शायद बोला भी था अगर स्विंग हुई तो दीपक चाहर तबाही मचा देगा, और के के आर के छः ओवर के अंदर चार बैट्समैन को आउट कर दिया था इसने, ठीक है। क्रिस जॉर्डन, क्योंकि मुझे पता रहता है कि एक्चुअली मैं अभी तक जितना भी एनालिसिस वीडियो बनाया है मैंने क्या बताता हूँ आपको, ठीक है, सब कुछ याद रहता है मेरे। अब देखो रिसेंट परफॉर्मेंस की हम बात करें तो दो विकेट जॉर्डन का, ठीक है, तीन बार विकेट ले से एक बार दो विकेट लिया, फिर एक बार ये भी डेथ में बॉलिंग करने आएंगे, ठीक है, तो यहाँ से आप इनका रिकॉर्ड देख सकते हो। शिवम मावी रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है, ग्यारह मैचों में इक्कीस विकेट निकाल के लेके आए हैं, ठीक है। एच टू एच में हम बात करें तो एक एक विकेट लिया है दो बार, ठीक है, वेन्यू पर एक विकेट है सिर्फ। वरुण चक्रवर्ती की मैं बात कर लेता हूँ, रिसेंट परफॉर्मेंस लास्ट पांच मैचों में विकेट लेस है। गाइज अगर ये चैन टूटेगी ना तो बहुत ही खतरनाक रहेगा, तो मतलब इनको ना आज के मैच में सेकंड इनिंग में आप सीवीसी बना सकते हो, ठीक है, क्योंकि जब ये चैन टूटेगी तो मिनिमम तीन विकेट मैं मान के चलता हूँ। गाइज आपको मैं बता दूँ सीवीसी के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा ये। स्मॉल लीग में डिफरेंशियल ट्राई करते जाना, अगर तीन मैच खेल रहा है ये, अगर दो में भी ये परफॉर्म करके चले गया वन साइडेड विन करोगे। यही लॉजिक होता है स्मॉल लीग में फोर मेंबर विन करने का, ठीक है, डिफरेंशियल दो या तीन प्लेयर लो। अब देखो गाइज आपको एसएल में किस प्रकार से विन करना वो भी मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा।
चलते रहिए। जहाँ स्मॉल लीग की बात आ गई, देखो एस टू एच में हम बात करें तो देखो अच्छा परफॉर्मेंस है इनका, एक एक विकेट निकाल रहे हैं, दो विकेट निकाल रहे हैं, ठीक है। वेन्यू पर भी अच्छा है, देखो दो विकेट एक wicket. Tushar Deshpande recent performance बहुत ही शानदार, इग्नोर मत करना अगर प्लेयर खेलता है तो आठ मैचों में पाँच विकेट है वेन्यू पर, सॉरी पाँच मैचों में आठ विकेट है वेन्यू पर। महेश थिक्साना, आपने देखा होगा ऑस्ट्रेलियन पिच पर कैसे प्लेयर को बीट कर रहे थे, ठीक है। तो दो बार विकेट लेस हैं, जब भी विकेट लेंगे अच्छा खासा विकेट लेके जा सकते हैं। आर हैंगराकर की मैं बात कर लेता हूँ, रिसेंट परफॉर्मेंस आप देखिए, दो बार विकेट लेस हैं, डिसेंट परफॉर्मेंस है इनका वैसे भी, ठीक है, पर हार्ड हिटिंग बैट्समैन है। राशिक सलाम की मैं बात कर लेता हूँ, छः मैचों में चार विकेट लिए हैं, इतना खास रिकॉर्ड हमें देखने को नहीं मिल रहा है इनका। अब देखो बॉलिंग शॉर्ट लिस्ट मस्ट भी क्या होंगे, Dwayne Bravo, Adam Milne, Shivam Mavi, Varun Chakravarthy, differential GL pick, Jordan या एम थिक्साना में से किसी एक को लेना है। आर हैंगराकर को मैं बात करूँ, डिसेंट बॉलर है बट हार्ड हिटर बैट्समैन है। ऊपर मैंने बता दिया कौन से सेक्शन में कितने प्लेयर लेने और कौन इंपॉर्टेंट, आपको सब कुछ ऊपर एकदम डिटेल से बताया हूँ मैं। अब देखो सम प्लेयर लास्ट दस टी ट्वेंटी में dream11 में कितने पॉइंट, देखो team बनाते समय आपको ये स्टेट ध्यान में रखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इनका, जब team बनाओ तो आपको ये सामने रखकर team बनाना है, ठीक है। गाइज मैं आपको बता देता हूँ, मैंने मिनिमम अस्सी team ज्वाइन किया है। गाइज अस्सी team किसको बोलते हैं, अस्सी team ज्वाइन किया है, सिर्फ सत्रह प्लेयर में से ग्यारह प्लेयर लेने हैं। जैसे जैसे मैच होते जाएंगे पंद्रह प्लेयर या तेरह प्लेयर आपको देता जाऊंगा मैं, ठीक है। सीवीसी साथ में डेवन ब्रावो की हम बात कर लेते हैं, लास्ट दस मैचों में देखो पॉइंट रेशियो बहुत ही शानदार है, मतलब सीवीसी के लिए पॉइंट देके जा रहे हैं ये। आंद्रे रसेल की हम बात कर लेते हैं, इनका भी खतरनाक पॉइंट है, सेम बिलिंग्स अच्छा है। वेंकटेश अय्यर की मैं बात कर लेता हूं तो इनका भी शानदार परफॉर्मेंस है और श्रेयस अय्यर का तो वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप देखिए क्रिस जॉर्डन की हम बात कर लेते हैं, एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है। छः प्लेयर का मैंने dream11 का gl पॉइंट बताए हैं, कितना पॉइंट्स देखे गए। अब देखो प्लेयर सिलेक्शन डिफरेंट कॉम्बिनेशन, मैंने आपको कैटेगरी में प्लेयर बताऊंगा किसमें से कितना प्लेयर, मतलब बाईस में से आपको बोलूँ ग्यारह प्लेयर लेने हैं, ठीक है, नहीं लिया जा सकता, पर मैं आपको ये बोलूँ कि इन तीन प्लेयर में से दो लेने या एक लेना तो ले सकते हो आप, ठीक है। हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा, ये अपना डिफरेंशियल है गाइज। पहले आपको मैं बता देता हूँ कैटेगरी की हम बात करते हैं, ए टोटल प्लेयर तीन, आपको दो ही लेने हैं, short list must be Venkatesh Iyer, Ambati Rayudu, Nitish Rana, दो प्लेयर लेके चलना है gl में। कैटेगरी बी की मैं बात कर लेता हूँ, टोटल चार प्लेयर है, रविंद्र जडेजा, ऋतुराज गायकवाड़, श्रेयस अय्यर, सुनील नारायण। इनमें से दो या तीन हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे आज के मैच के लिए, चारों को एक साथ ट्राई मत करना।
Category C Andre Russell GL में आप ट्राई कर सकते हो, रोटेट करना है gl में। कैटेगरी डी की मैं बात कर लेता हूँ, ग्यारह प्लेयर है, ठीक है। Robin Uthappa, Ajinkya Rahane, D Conway, Shivam Dube, DJ Bravo, Adam Milne, Jordan, Shivam Mavi, Umesh Yadav, Maheesh Theekshana, Varun Chakravarthy. सब प्लेयर के बारे में एकदम अच्छे से मैंने बताया। आराम से अपने को पाँच या छः प्लेयर सेलेक्ट कर सकते हैं, इजीली कर सकते हैं गाइज यहाँ से, ठीक है। रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है सभी प्लेयर का। अब देखो ये किस प्रकार से सिलेक्ट होंगे, मतलब किस प्रकार का आप मैच बना रहे हो, कौन सी बैट फर्स्ट कर रही है, कौन सी बैट सेकंड कर रही है, उस हिसाब से इजीली सेलेक्ट हो जाएंगे इनमें से, ठीक है। डिफरेंशियल पिक gl के लिए मैं आपको बता देता हूँ, वरुण चक्रवर्ती, शेल्डन जैक्सन अगर खेलते हैं तो ट्राई करना, अजिंक्य रहाणे, फिर जॉर्डन रायडू या रूबेन उथप्पा में से किसी एक को, शिवम मावी, ठीक है। मुकेश चौधरी, सिमरजीत सिंह, दोनों ही न्यू बॉलर हैं, स्पेशलिस्ट। जब अपना फर्स्ट मैच खेलते हैं ना तो इनमें से एक को जरूर gl में ट्राई करना। क्यों करना है, दोनों बॉलर की मैं खास बात बताता हूँ, नई बॉल से विकेट लेने में मतलब हलचल करती है, मतलब विकेट लेके जा सकते हैं, ठीक है। मेगा ग्रांड लीग के सीवीसी कौन होने वाले हैं, कॉमन सीवीसी आपको बता दूंगा। कॉमन का मतलब हो गया सेफ सीवीसी, मतलब सभी लेके आएंगे, श्रेयस अय्यर, ऋतुराज गायकवाड़। अब सीएसके प्लेयर की हम gl में सीवीसी की बात करें, अंबाती रायडू नंबर चार पर आएंगे, डी कॉन में नंबर तीन पर आएंगे, Ravindra Jadeja, Chris Jordan risky होंगे हमारे लिए। केकेआर की हम बात कर लेते हैं सीवीसी में, वेंकटेश अय्यर फर्स्ट इनिंग में ट्राई कर सकते हो, वैसे रिस्की सीवीसी में दे रहा हूँ। अजिंक्य रहाणे, ठीक है, रिकॉर्ड रिसेंट परफॉर्मेंस देखें बहुत ही शानदार। आंद्रे रसेल सेफ रहेंगे, वरुण चक्रवर्ती रिस्की पिक होंगे, तो ये सीवीसी रहेंगे। उम्मीद करता हूँ एनालिसिस आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। गाइज आपको मैं स्मॉल लीग समझाता हूँ। मैं करीबन बीस टीमें यहाँ से ज्वाइन किया है, बीस नहीं मैंने अस्सी team ज्वाइन किया है। क्यों किया इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ, किस प्रकार से मैंने अस्सी टीमें बनाई, ज्वाइन हो चुकी हैं हमारी चार आईडियो से, ठीक है। अब मैं आपको स्मॉल लीग समझाता हूँ, gl आप अच्छे से यहाँ से बना सकते हो। अब देखो स्मॉल लीग team, सॉरी मैंने आपको बताया अस्सी team बनाया, अस्सी team किस प्रकार से बनाऊंगा मैंने आपको सब कुछ वीडियो बताया, जो सीवीसी आपको बताया वो ही सीवीसी मिलेंगे, ठीक है। अब असल में हम नज़र डालते हैं, यहाँ से एक team उठा लेते हैं अपन। गाइज दुनिया की team इस प्रकार के बन के आएगी, क्योंकि मैं आपको बस सिर्फ दिखा रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार की team प्रीव्यू हमें देखने को मिल सकता है शेप के रूप में। इसमें भी आप मैंने एक दो रिस्क लिए हैं यहाँ से, देखो शिवम मावी वरुण चक्रवर्ती के खिलाफ, ठीक है। तो जो भी फाइनल अपडेट होगा ना, फाइनल अपडेट वो आपको Telegram चैनल पे मिलेगा। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। साथ में अगर आप यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। स्मॉल लीग कंफर्म आपको वहाँ पर मिलेगी। gl टिप्स मैंने वीडियो के अंदर बता दी, आप आराम से देखिए, team बनाइए, अभी से लग जाइए team बनाने में, बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है हमारा आईपीएल में। मेगा लीग का टारगेट मैं लेके चला हूँ, आप लोगों को सपोर्ट करना होगा ज़रूर। हमारे में से किसी एक मेंबर की अच्छी रैंक आएगी, कंफर्म आएगी, मैं लिख के देता हूँ, ठीक है। मुझे विश्वास अपने एनालिसिस पे और प्रिडिक्शन पे।